मैं मिसिस खरे लाल बागर्स इंटर कॉलेज के यूटूब चैनल पे आप सभी का स्वागत करती हूँ आज मैं क्लास 11 के लिए फिजी स्रीज का पार्ट 23 लेकर आई हूँ बच्चो यह आसाइनमेंट है और इसको अलग कापी में करना है और इसका फोटो खीच करके आप मेरे परसनल वाटसप पे मंडे तक फेज देंगे प्रेशन है निमन के अवकलन घुडांक लिखिए इसका ए पार्ट है डी बाई डी एक्स ओफ एक्स रेस टू एन यह क्या हो जाएगा एन एक्स रेस टू एन माइनस वन डी बाई डी एक्स ओफ साइन एक्स बराबर कॉस एक्स हो जाएगा डी बाई डी एक्स ओफ साइन एक्स बराबर माइनस साइन एक्स हो जाएगा सेकंड कोशन इंटिग्रेशन है एक्स दिग्रेशन है एक्स दिग्रेशन हो जाएगा माइनस साइन एक्स और cos x का integration हो जाएगा minus sin x next question है विरा मवस्था के लिए समय graph बनाएए विरा मवस्था के लिए समय graph क्या होगा समय एक्ष के समांतर सीधी रिखा होगी इधर आप समय एक्ष बना लीजिए इधर आप इस्तिति एक्ष बना लीजिए तो ये आपका इस तरह से graph क्या हो जाएगा ये विरा मुवस्ता को प्रदेशित करेंगे एक समान गती के लिए next है एक समान गती के लिए इस्तिती समय graph बनाईए तो ये क्या होगा एक सीधी रेखा होगा कुछ कोन पर जुपी हुई जैसे माली इधर आपने एक समान गती के लिए समय स्तिती ग्राफ है एक व्यक्ती फिर next question है question number 5 एक व्यक्ती 20 मीटर दूरी 5 सेकंड में तथा इससे आगे की 20 मीटर दूरी 3 सेकंड में तै करता है व्यक्ती की और सचाल ग्याद कीजिए टोटल दूरी बटे टोटल समय टोटल दूरी के है 20 प्लस 20 मीटर समय के है 5 प्लस 3 आठ सेकंड तो 40 बटे 8 ठीक है फिर आईए ये कोशन हम करा चुके हैं आप वीडियो में देखेगा उसमें मिलेगा 6 कोशन है एक व्यक्ती 2 मीटर व्यास के अर्द व्यति पत पर एक छोड से यात्रा आरंब करके दूसरे छोड पर पहुंच जाता है गड़ना कीजिए व्यक्ती द्वरा चली गई दूरी और विस्थापन हमने आपको कराया था देखे दूरी में क्या हो गए आधी परीदी चलेगा पाई इन्टु आर अरेडियस क्या एक मीटर पाई कमान 3.14 ठीक है 3.14 मीटर आ जाएगा चली गई दूरी विस्थापन क्या होगा दो मीटर हमें पीछे वीडियो में कराया है देख लीजेगा बच्चों सब पार्ट देखते जाओं आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं नेक्स पार्ट में